मुझा जब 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 दो मेम सब जब मेकर चली जाते है तो तुमार सब बिलकुल आलसी हो जाते हैं ना तो अगवार उठाया ना दूद उठाया ये ये लिए कौन है हो अरे प्रेडी सुदे सुभी यहां पर क्या पाथ अरे ठीक तो परिशान लग रहा आप बहुत लखी हो सर तो यह तुम्हारी परिशानी है अच्छा हुआ आपने शादी नहीं की बभलत कि में कैता हूँ किसीने भी शादी नहीं करनी चाहिए वो तो लड़ू खांगे पश्ता रहे हो आप बीविस से तु-तु-म्हारी करके आ रहो यहां पर हा तु-तु-म्हारी मेरे घर में सिर्फ में में चलती है कैसी दिखती है मेरी बॉड़ी एकदम फिट लगता हो की नहीं? हाँ, बिल्कुल फिट है मगर मेरी पत्नी मुझे फैट के दिये अब फिट और फैट के बीच में अंतर है की नहीं? बिल्कुल मगर उसे कौन समझाएगा? कल राखो में खटिया पे सोने गया तो खटिया तूड गई पूड गई? हाँ, इसमें मैं क्या करूँ? खटिया पुरा नहीं थी कहने लगी, तुमारा वेट बढ़ दिया है तुमें एक्सेसाज नहीं करते? तुमने एक्सेस करने छोड़ दिया टाइम कहां से निकालू सर दिन में CID की ड्यूटी शाम को वाइफ की ड्यूटी अब इस बीस्ट में मैं जिम कब जाऊं सर मैंने उससे कहा कि तू शाम को अकिली बजार जाया कर ताकि मुझे जिम जाने के लिए वक्त मिले लेकिन नहीं, भड़क गी मेरे पे कहने लगे कि तू पहले तो बहुत टाइम निकालता था मेरे इर्दगिर्द भवरे की तरह गुमता था लेकिन अभी एक गंटी की फुर्ज़ भी नहीं तुमारे पास मैं यह क्या करूं सर यह तो बहुत गलत हुआ कुछ करना पड़ेगा एक काम करते हैं भावी को फोन लगा के बात करता हूंने उनसे आरे नहीं सर क्या भा मरवाद होगे अगर उसे पता चला ना कि मैं कंप्लेंटे कर आपके पास आया हूं तो वो माई के चली जाएगी घर की चावी ने कर पर फिर मुझे आपके घर में रहना पड़ेगा ओ मतलब मामला सीरियस है रिस्क नहीं ले सकते हैं क्या करेंगे सिवाय अपसोस के मैं तु कुछ नहीं कर सकता मेरे पास एक उपाय हाई क्या? भावी को लगता है कि तुम फैट हो फिट नहीं हो तो तुम फिट हो जा कैसे? एक्सिजाईस करके? और एसी एक्सिजाईस बताऊंगा जो तुम आफिस में बैठे बैठे भी कर सकते हो मगर हाँ जब फुरसत मिले तभी करना ये तो एसी बज़ आपको पता चल गया ना तो तुम्हें नौक्रे से निकाल देगे अगर है ना? एक मेंटा हलो? क्या? कहां पर? ऐसा क्या हुआ होगा दोनों के बीच में जो नाई ने कुमार जी को ऐसा मार डाला सर लगता है नाई ने बस आवेश में आकर इंका खून कर डाला नहीं तो इतने सारे सबूत पीचे क्यों छोड़ जाता आपर रज़त क्यों? क्यों? मुझे एक बात बता आपके कुमार साहब करते क्या थे? इस चोटे-चोटे दंदे वाले जो लोग है ना उनको करजा दिया करते थे चाहा, करजा दे दे थे वैसे आप कितने सालों से काम कर रहें यहां पर वो जब स्कूल जाते थे गर के बाके परिवार वाले कहां पर है? नेम साब तो बच्चों के साथ अपने मायके कहीं हैं दिली मैंने उनको फोन कर दी आई एक बात बताओ क्या कुमार जी अपने बाल घर पर ही कटवाते थे सालों में जाके बाल कटवाय करते थे मतलब पहली बाहर उनों ने गर में बाल कटवाय है इतनी रात गए इस घर के एक एक चीज़ को अच्छी तरह से देखो एक एक सबूत उठाओ और फोरेंसी क्लाब भेज दो रज़त कुमार जी के नाई का पता लगाओ दिखाओ उसे कुमार के नाई को बुलवा लिया? आसर इसका नाम संदर है और पिछले चार सालों से कुमार के बाल यही काट रहा थे यह संदर यह कुमार तुम से ही बाल कटवाते थे जी सर चार साल पहले जब मैंने अपनी दुकान के शुरुआ की थी तब से ही कुमार जी सिर्फ मुझसे ही बाल कटवाते थे और लगबग हर मेड़े पांच तारिकों वो दुकान पर आ जाते थे चाब जब कुमार जी का खून हुआ तो आप कहा थे सर मैं अपने दोस्तों के साथ दस साड़े बारा के शो के लिए गुड़ मुवी हॉल में सिनिमा देखने क्या था आप चाहे तो मेरे दोस्तों से भी पूछ सकते इसकी ज़र्गत नहीं पड़ेगी पुर्वी, गुड में वी ओलका सीजी दी भी फूटेज चेक करो देखो क्या सुन्दा सच बोल रहा है या पिक्चर के बीच में जाकर कहीं आया तो नहीं बंकच, जब तक फूटेज चेक नहीं होता चाहे काफे पिलाओ इसे है? इसे एक बात समझ में नहीं आ रही है कि जो आदमी, मेरा मतलब एक कुमार हर मेने के पांच थारीक कोई बाल कटवाता था उसी रात मौत के रात क्यारा बजे ही बाल कटवाने की उसे क्या ज़रूरत बड़ी सर्थ सर्भ यूपी पते चला है कि बैंडरा में एक आदमी का खून हो गया और उसे भी कुमार की दरा मारा किया उसकी लाज को फॉरंसी लेके आ रहे से दो दो खून एक तरीके से कि इन दोनों खूनों में कोई संबंद हो नहीं अभीत अब तो यह सानुके ही बताएगा क्या संबंद इन दोनों खून में है हाँ सानुके उस लून्ट गिलर के बाले में क्या पता चला बस खूनी बहुती पेशेवर एर स्टाइलिस्ट है उसके आतों में हुनर है अच्छे बाल काटने का सानुके साब क्राइन सीन पर जुसारी चीज़ें मिली थी कपड़े, कैंची, बाल उनसे कुछ और पता चला? कुछ खास नहीं, रजट खूनी इतना होशार है को उसने जरा भी बिलकुल भी अपनी उंगलियों का निशान नहीं छोड़ा कई भी यहां तक के कैंची पर भी अपना कोई उंगलियों का निशान नहीं जोड़ा लेकिन एक खास बात है बास जो पता चली है वो क्या? बास यादर इन दोनों के गले पर हमें पाउडर मिला था सानुके साब बाल काटने के पाथ हेर ड्रसर कले पर पड़र लगा था ही है आ लेकिन यह एक लाइट ग्रे कलर का पाउडर और इन फैट तो बहुत यह पाउडर था ही नहीं कड़के पाउडर नहीं है तो फिर क्या है सब वो राक है वो भी इंसान के अस्तियों की राक क्या राक? इंसान की अस्तियों की राक? हाँ बस और दो अलग-अलग आद्मियों की राक और उस राक का डियने करने से पता चला के जिन लोग की राक है वो आपस में रिष्टिदार है दोनों आद्मी थे इसलिए रिष्टे में वो दोनों या तो भाई भाई थे या फिर बाप बेटा भाई भाई या बाब बेटे मतलब यह खूनी जिस कैंची से बाल काटता है उसी कैंची से खून करता है उन लोगों का और फिर उनके गले पर इंसान की अस्तिकी राक लगाता है बड़ी अजीब बात ही है अगवा करने वाले के हाथ में कैंची थी है कैंची अब रजट यही है यह कैंची वाला हमारा कुनी यही है यह हैर स्टाइलिस्ट सलून किलर उस्की पेढ़ लत यहार कि अविभर कि अवज़ा के अवर व्याट भून किया था है सर मैंने ही घुट किया था सर वो लोग मेरी पती को लेग आगए मेरे पती को बचा लेगए बचा लेज़े मेरे पती को एक बिटेक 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 मेरम शांत हो जाएए आप ठीक से पताईए हुआ क्या कौन लेगा अपके पती को मुझे नहीं पता सर्थ मैंने उसे पहली बार देगा था उसने अपने मूँ पर रुमाल बांद रखा था मेरे पती जैसे गारी से निकले पता नहीं कहां से वो सामने आगया और मेरे पती के मूँ पर रुमाल रखकर उने बेहोश कर दिया सब्सक्राइब मैंने वने कोशिश को कि रेखने से सर pó है मैंने उन्हमने हमादि की Jason लेकिन उसा अदमी के हाथ में कहे जी थी और उसने मेरे मेरे बेहुश पदी को गारी में मिठाकर पतानें कहा ले लेकर मेरे पदी को बचानी जए जए बचानी जए सार मेरे निपर देखो देखो, देखो समाद मेरे सार यहाँ पर गुमाल पड़ा हुआ मैम क्या यह कपडा इस्तिमाल किया गया था आपको पती को बेहुश करने के लिए हाँ, सार यह यह वही कपडा है सार, जोरोफम करिस्तिमाल किया लगता है सलून किलर बड़ी तैयारी के साथ आया था सलून किलर? यह सलून किलर कॉन है इसका मतलब वो मेरे पती को भी माठा लेगा देखें प्लीज, आप चिंता मत कीजिए उससे पहले कि वो आपके पती तक पहुँचे आम उसे डून निकालेंगे देखें मैडम, आप यह पताईए कि जब वो लोग आपके पती को गाड़ी में डाल के ले गए तो आपने उस गाड़ी का नंबर देखा कुछ याद है आपको? नहीं सर, नंबर प्लेट पे तो काला रन लगावा था लेकिन गाड़ी की पीछे साइट पे काज पे एक स्टिकर चिपका था जिसमें Q1 लिखा था Q1? क्या उस टिकर पे कोई म्यूजिकल साइन भी बना हुआ था? हाँ, हाँ, हाँ यह तुम इस Q1 के बाल में कुछ आती है? हाँ सर, Q1 एक दुकान है जा गाड़ीयों के म्यूजिक सिस्टम्स बेचे जाते हैं ओ गाड़ी के नमर बेट को काली करने से उसने सोचा कि वो बच जाएगा पेवकूफाद में Q1 म्यूजिक Q1 Q2 Q1 Q2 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 मैं कि लेस्कॉट गाड़ी में आपने कुछ लगाया है, म्यूजिक सिस्टम बगएरा? जी सर्थ जी यहां सर्थ इस तरह की चार गाड़ियों में मैंने आडियो सिस्टम फेट किया है सिस्टम का जवाब नहीं सर्थ इसकी जितनी भी तारीफ करने सर्थ बहुत ही कम है इसका नंबर देंगे अब, नंबर निकालेगे निकिल, पता करो यह गाड़ियां किसके नहां पर रेजिस्टर्ड़ है और उनके पते क्या है उन्ही इने में से कोई है सर्थ सब जगा देख देख यह बस ही है, आखरी जगे बची है निकिल, पिछले तीन जग़े पर तो कोई सुराग ने मिले देख यहां काउन मिलता है अरे, साला लगा बस है क्या, क्या वात है सर? हम लोग CID से है हमें Mr. Sumuk से मिलना है उनके नाम पर गाड़ी रेजिस्टर है XY35 MT645 गर पे नहीं है क्या वो? साब मैंने सुना था कि वो दो मेने पहले ही मर गया था क्या सुमुक दो मेने पहले ही मर चुका है? जी साब और आपको? साब मैंने नाम सनी है साब मैं इसी खोली में रहता हूँ साब मैंने सुना था कि दोनों बाप बेटे ने आत्मत्या कर ली था कि चारे दोनों इसी खोली में जलके मर गया था यह सब कैसे हुआ? आप उने बचाने की कोशिश नहीं की? वो साब सब कुछ आदी रात को हुआ ना? तो किसी को पता ही नहीं चला मैंने भी कोई आवाज नहीं सुनी आप साब मेरा नाम कानता है मैं बाजुवाली खोली में रहती हूँ अचाहिए यह सुमुक की जो गाड़ी है वो कहा है? गाड़ी? क्या? सुमुक के पास गाड़ी थी? साब हमने तो कभी नहीं देखी और सुमुक तो चली नहीं पाता था सुमुक के नाम पर रेजिस्टर्ड है अब सुमुक चल नहीं सकता था यह क्या राज है तो दर्वाजा खोलने के बाद ही पता चलेगा दोनों लोग जल कर आत्मत्या कर लेते हैं जब तक दोनों चल कर पूरी तरफ से राक नहीं हो जाते हैं यहां और उस्यों को कुछ पता तक नहीं चलता है बढ़ी अजीब बात है मतलब सर आपको शाक्या कि सुमुका और उसके पिता ने आपते हैं नहीं कि उन दोनों को किसी ने जला के मारा थे और आपको उनकी मौत का बदला ले रहे हैं यहां और वो आदमी सुमुक का कोई करीबी दोस्त हो सकता है यह पिर उसके पिता का कोई करीबी रिष्टेदार लेकिन एक बात है तो के से? डॉक्टर सानुंके ने हमें बताया था कि मिस्टर कुमार के गले पे जो राक मिली थी वो दो अलग-अलग लोग के थे और दोनों रिष्टार थे तो हो सकता है यह दोनों बाप बिटे हों सर इसका मतलब वो राक सुमुक और उसके पिता की है? आमजे शक तो है पर कंफर्म करना बहुत जरूरी है एक काम करो यहने टेस्क के लिए उनके बाल उठा लोगा और बातरूम से रूटब्रश और घर के अची तरसे तलाशी लो देखो कुछ मुलता है सियorta सो सफनु इस दो दो अक्न लानसे नियोल अपलिकेशन है अज तो तो दो न अप्लिकेशन है तो जो हाँ गोल्टन फिनाञ्स टून ऊपलिकेशन फो guess गोल्टन किनाच सो प्रविट फिनास कौंपनी तो बांक नहीं है और जो ही आफिनांस कंपनी सुमुक के मरने से दो मेने पहले का अधारीगत, क्या पता हुचला? सुमुक के घर से जो तूटब्रश और बाल के सैंपल आप लोग ने भिजवाय थे, इसके डियन टेस के रिपोर्ट अगई है अन नतीजा? परफेक्ट मैच दोनों लाशों के गले पे पाई गई राक, सुमुक और उसके पिता जी की ही है बतलब मेरा शक्स नहीं निकला, कोई तो है, कोई तो है, जो सुमुक और उसके पिता की मौत का बदला लेना चाहता है लेकिन सर ये समझ में नहीं आता कि मिस्टर पार्थ और मिस्टर कुमार को मारने से पहले उनी ने उनके बाल क्यों काटे एक क्राइम सीन को एक सैलान को रूप क्यों देना चाहता है अगरेजर सबसे पहले आप ये पता लगाना चाही कि ऐसे कौन करीबी लोग है सुभूखर उसके पिता जी के जो उनकी मौत का बदला लेना चाहते है और फिर इन दोनों ने आत्मत्या है क्योंकि सर ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी ने उन दोनों को मार डाला हो और आत्मत्या दिखा रहा हूँ और सर मिस्टर पार्थ और मिस्टर कुमार को खुनी ने उनके घर में ही मारा लेकिन मिस्टर मधूसुदन को उसने अगवा कर लिया जान बूच ले हो सकता है ना भूस नगो कि इखाज झे ले जा हगर के मारना चाहता हौ कर द closely अच्छा गॉल्डन फाइनेंस कमपणी के ठीक है स्अ्यमुक ने मरने से पहले गॉल्डन फाइन फायनस कमपणी से लोन लेना चाहा था गॉल्डन फाइनस कमपणी सब्सक्राइब करें तो सर वही पे गए है पार्थ? कि ये वही पार्थ नहीं जिनका बांदरा में खून हो गया? जी सर वही अच्छा कि आप पार्थ और रगवीर कंपनी में पार्थ नहीं थे? काफी समय से वो दोनों साथ में काम कर रहे थे और जादा तरफ रहसले में सर पार्थ ही लिया करते थे तैंक यू, तैंक यू बेरी मच्छ ओके सर पता लगाना पड़ेगा ये सुमुक पार्थ को जान था कैसे था और फिर उसने पार्थ को मारा क्यों? मैं बेल को अकेली रह गई आपके बिनों मेरे जिवन में कोई मतलब नहीं मैं कैसे जोगी? शूज में रभविर रभविर जी बेल मिस्टर रभविर, जी सर जी करें, महीर रभविर हो रख बिशूज में, इस समया पोड़िज़र्प कर रहे हैं उड़ोग हम लोग CID से हैं बिस्टर पार्थ आपके बिजनस पार्टनर थे यहाँ सर, वीस साल पहले मैंने एक कमपनी शुरू किया थी, जो पिछले दस साल से घाटे में जा रही थी पार्थ अगर उसे चाइन नहीं करता तो एक कमपनी डोप जाती सर, मैं रोड पे आ जाता हूँ बहुत अच्छा आउत अधिता सर अच्छा अच्छा आपने कभी किसमिस्टर कुमार या अधुसुन इन का नाम सुना है शरामो है, नहीं सर, मैं दोनों लोग उसे नहीं मिला हॉ नहीं कभी पार्थ के मुह से इनका नाम सुना ये लेकिन क्या हो वह सर? Mr. Kumar का भी खून ठीक उसी तरसे हुआ है जैसे Mr. Parth का हुआ है और हमें शख है कि Madhusudan को भी उसी खूनीने वगा किया है खेड, अब ये बताएए कि आपको किसी पे शख है नहीं सर, पुझे किसी पे शख नहीं है Parth बहुत जादा प्रोफेशनल था अपने घर और काम से मतलब रखता था ना तो उसकी कोई बुधी सॉबट थी और नहीं उसे कोई बुरी आदत थी मिस्टर पार्थ ने कभी सुमुक नाम के किसी आदमी के बारे में कुछ बताया सुमुक हाँ सुमुक नाम के एक आदमी ने हमारे कंपनी में एक लोन के लिए अर्जी दी थी 25 रुपे के लेकिन पार्थ ने उसे रिजेक्ट कर दिया था ओ और उन्होंने इसा क्यों किया था कुछ पता है नहीं सर लेकिन एक बात सरूर है पार्थ को अगर लगता था कि कोई आदमी हमारा पैसा नहीं लोटा पाएगा तो वो उसकी अर्जी नामन्सूर करतेता था और उसका ये फैसला हमेशा ठीक होता था सर इसलिए हमारी कंपनी फाइदे में चल रही थी थैंक यू रगवी थैंक यू सब्सक्राइद सुमुक ने मिस्टर कुमार और मदुसुदन इन दोनों सुए कर्जा मांगा होगा उसर उनकी तो कोई भी फाइन्स कंपनी नहीं थी लेकिन कभी-कभी बिजनेसमेन उचे ब्यास पर कर्जा दे दिया करते हैं काम करो मिस्टर कुमार और मदुसुदन इन दोनों के परिवार वालों को और उनके ओफिस में जितने लोग काम करते हैं उन सब को प्योर बलाओ सर ये कुमार जी की पत्नी है और ये मदुसुदन जी की पत्नी है और यह दोनों मुदूसुदन जी के कमपनी में काम करते हैं सर, मेरे पती का कुछ पता चला? वो, वो सही सलामत तो है ना? देखे, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए आपके पती को हम सही सलामत वापस ले आएंगे हम पूरी कोशिश कर रहे है विसे, मिस्टर कुमार, छोटे-छोटे बिजनस में इन्वेस्ट करते हैं ना? और मिस्टर पार्थ की कमपनी लोगों को बिजनस के लिए पैसे उदार देती थी तो चया वैसे ही मदुदन जी भी पैसे उदार देتे थे लोन देते थे जी हां सर, वैसे तो हमारा टेक्स्टाइल का बिसनिस है, लेकिन मेरे पती लोगों को बिसनिस के लिए प्राइवेट लोन भी दिया कर दे थे आप लोग मदो सुधन जी के आफिस में काम करते हैं जरा याद करके बताएए कोई सुमुख नाम का आदमी आया था क्या उनसे लोन मांगने के लिए हाँ सर, इन महीने बहले मिस्टा सुमुख की लोन अप्लिकेशन आया थी लेकिन सर, शर ने उसे लोन देने के लिए मना कर दिया था यह सुमुख तो मर चुका है और यहां तक यह उसके पिता की भी मौत हो चुकी तो भी कौन है जो यह सब कर रहा है कोई ऐस आदमी जो सुमुख और उसके पिता की मौत का बदला लेना चाहता है करीमी रिष्टेदार या दोस्त माविजीत पता लगाना ही पड़ेगा इनके रिष्टेदार और दोस्तों के बारे में पता लगाना ही पड़ेगा जोबाजी तो आप मालगे नेस जौल की होई साहिब गरीब और मुसीबत के मारे लोगों की मदद करते हूँ उनको खोली भाड़े पे देती हूँ वो साहिब सोशल सर्वेस सोशल सर्वेस करते करता ही यहां पे रहने वाले लोगों की पैचान पत्र की कॉपी नहीं लेती हैं काशनकार वगर आप कुछ ने मिला में यहां से जिससे सुमुक और उसके पिताजी के बारे पर कोई जांकारी मिल सके हैं अरे साहिब, सब गरीब लोगों के पास कीधर होता है पैचान पत्र आपके पास उनका कोई फोटोग्राफ है? नहीं साहिब, सुमुक और उसके पिताजी चार मेने पहले आये थे साहिब, उसका लड़का विकलांग था, इक से चल भी नहीं पाता था, मैंने तो उसको खोली दे के उसकी मदद की, साहिब, वो पाप बेटा, दोनों जलकर मर गए, अरे, उसके बाद पुलिस का कितना लपड़ा जेला मेंने, अज आप लोग यहीं पे रहते हैं, किसी को तो देखा होगा, नहीं, और आपने, सर मैं तो यहां तीन मेने पहले ही रहने आँ, मुझे तो कुछ भी मालूम नहीं है, ताहिब, यह सच बोलता है, यह तो अभी रहने को आया है, वो तोनों बाप बेटा ना किसी से बात नहीं करते थे, कोई रिस्तेदार, दोस्त, कोई उन आप लोगों ने कभी उने बात करते वे सुना, या फिर किसी का नाम का जिकर करते वे सुना हो, याद करिए, हाँ साब, मरने से तीन दिन पहले रात को बाप बेटे में खूब जगडा हुआ, और किसी बात को लेकर भहस भी हो रही थी, कैसी बहस? वो सुमुक अपने पिता करने के लिए गह रहा हूँ, वेरंडर के दौर पर या किसी चीज को गिर भी रखें, और उसके पिताजी मना करें इस बात के लिए, हो सकता ने खिर, पर अब भी सवाल वही है, या आफिर वो कौन है जो सुमुक अपने पिताजी के साथ उस चाल में रह रहा है, और फिर भ अड़ोसी बतारे थे, दोनों बाप बेटे में बंती नहीं है, बैस होती रहती है, इसलिए सुमुक के पिताजी ज्यादा तर घर के बाहर रहते हैं, और यह सुमुक अपाईज होने के कहारान गर के अंदर, बाप बेटे किसी से बाक्चीत भी नहीं करते है, सर बाप बेट कहां पर? ओके, टैंक्यू, टैंक्यू वेरी मिच्च सर, जिस कार में मदुसुदन को किट्नैप किया गया था, उसका पता चल गया है अभी थोड़ी देर पहले, उसे गुम्ती नगर चाल के पास बाया गया है तो देर अभी जीत, मदुसुदन को भी वहीं पे चुपा के रखा गया है गुम्ती नगर, गुम्ती नगर यहां से हमें पैदा ली जाना होगा लेकिन साफदान रहना, उनी कभी भी कोई भी हरकत कर सकता है इस पार वो हमारे हाथों से बचना नहीं चाहिए जा गो हमारे है कि अग्णाश तुम्मेंसे किसी ने गोली चलाए नए सर मैंने तो गोली नहीं जलाए नए सर मैंने नी तब तुई जरूरुर उसे खुणी का क्याम हो जिस दिशास तो गोली के आवाज आदे उतरा जाओ क्यू बन एड़ी, सिद्नाई से सब्बालो आउ पकाच दॉट खुछ तुम्ट अपने कुपता चल गया था किया मिआ आप पाँ चुका है वापस चलो सुनो अपनी आखे को ली रखेंगे गदी ने ज़िए अन्हेंट अपने अपनी अखे को ली रखेंगे तुम मेरी यावास नहीं दे रही है? हुँ वो पान था जिसने बोल चिलाए और वो तुम सब को मनना क्यों चाता था? वह हमारी बॉस का भी ले गया बॉस क्या ना मैं तुमारे बॉस का? लखी लखी ना में बॉल लखी और यह सपान है? जिसन बागी है सारे अबरे साथी है एक खुमी एक गुल्मों क्यों अगवा करेगा? सुनो सुनो इसने मुजरूम को देखा है हराल में इसका पचना असर हो दे अस्पिल लेज़ाए आपनी जहरीया इसका उपरेशन करना होगा देगे डॉक्र साब इस आदमी के बायान पर दो लोगों की जान ताउपर लगी है दो लोगों की जान? मैं तो समझा नहीं अबसाब हमें खुनी को नूट रहे उसने दो खुन किया और दो लोगों को पकड़ के रखाया और उसके अबारे में सिर्फ यही बता सकता है यही है देखे इसको खुष ऑपरेशन के बाद ही आएगा उन बहुत बहुत चुका है मैं आपसे कोई वादा नहीं कर सकता है हाँ मैं अप्ते तरफ से पूरी कोशिश करोगा वही तो रास्ता होगा जिसे थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर के लिए कुछ देर तक रहेगा लेकिन उसके बाद यसे फोरण ओपरेशन थेटर ले जाना होगा और मैं आपको एक सेगिन में नहीं दे सकता है क्या हुआ क्या हुआ मैं कहा हुआ जॉल में किसी ने तुम पर गोली जलाई थी कौन था बो आपनी सुमुक सुमुक का भूत रेकी बाई को उठा लेगा सुमुक का भूत हाँ सुमुक बाई में से माल गिया था अब वापस वापस आगे है यह प्रिभोश हो गया इसको आपरेशन के लिए ले जाना होगा चाल सुमुक जिंता है उसी की तो राख मेली थी ना कुमार रोपार्क के गले में तो फिर यह सुमुक जिंदा केसे हो सकता है अगर सुमुक जिंदा है तो वो राख थी किसके और इस वक्त सुमुक कहा है इसका जवाब तो वो अकाउंटन्ट देगा लकी का सबसे विश्वासू अकाउंटन्ट ठाओ उस अकाउंटन्ट को अकाउंटन्ट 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 आँप यार यार मैं मैं बताता हूँ, सब कुछ बताता हूँ तो बताओ मिस्टर वेजया, तुम एक एम्बीय हो, कहीं भी नौक्री कर सकते थे फिर भी तुमने लखी जैसे क्रिमिनल के लिए काम करना उचित संझे उसके गयर कानूनी धन्दों का इसाब किताब तुम ही संबालते हो ना? हाँ, मैं यही संबालता था उस सुमक के बारे में क्या जानते हो? सुमक? उसने तो लकी भाई से 25 लाक रुबार उदार लिये थे लेकिन समय पर रकम लोटा नहीं सका और उसमक लकी भाई को शेहर में अपने नाम की धाग जमानी इसलिए उन्होंने सुमक और उसके पिदाजी को मरवा दिया लेकिन आप सुमक के बारे में क्यों बूच रहें? वो तो एक छोटी सी मख़्ी जिसे तुम एक छोटी सी मख़्ी कह रहे हो उसने लकी को अगवा किया उसके सारे आदमियों को मरवा दिया एक अपाहिश ने तुम्हारे लकी भाई को ख़दम कर दिया समझे तुम अपाहिश? कौन है अपाहिश? सुमुक तो अपाहिश नहीं था क्या? सुमुक अपाहिश नहीं था नहीं लेकिन चॉल में सब ने बताया था कि वो पाईश था ना मुंकिन है जब वो लकी भाईश से उधार मांगने के लिए आया था तब मैं वहाँ पर मौझूद था किसके मांगना आया था वो पैसे वो नई दुकान खोलना चाहता था वो अपने और अपने फिता जी के लिए नया घर लेना चाहता था लेकिन वह अपने पैरो पर चलकर वाःपपर आया था और अपने पैरों पर यह वहां सी गया सरफीर ह॥री है कॉंच जो नकली समुक बन मांडवा गली खुडी नम्मर चाहर यह तो वही चोहर है जहां पर हम लोग जाके आ चुके हैं यह वही जगे है जहां लकीन अपने गुंडों को भेजा था सुमुक और उसके पिता जी को जला के माठ डालने के लिए एक मिली मेरे पास उस नई जगा कभी पता है सुमुक ने दुकान बनाने के लिए इस जगा को भाड़े पिलिया था बारा मयूर चौक नविहार ले नविहार ले उसके दुकान चलते हैं बहुत करली उसने दुकान दारी तो पागल है बागल हो गया, जे क्या बहुत गया है धखो मुजी जाने दो, मैंने तुमारी वड़ यह तुमने ऑख़त सी बांद के रखा हुआ है देखो, देखो नारा किया दरण अ इस लककी का है तुभारे बाबा को मेने नहीं मारा है। तुभारे बाबा को इसने मारा है। जब पकवास कर रहा मंदु सुधन? जब इसने बचा हुआ पैसा नहीं दिया, तो तेरे कहने पे मैने इसकी पिता को मारा हूँ और इस दाम उच पर लगा रहा हूँ। देखो, मुझी जाने दो, तुभी जितना पैसा चाहिए, मैं दूँगा। मैं किसाथ कहता हूँ, बैल मिलने लूगा। तक चहरा हूँ। क्या हो अलकी हूँ। बल्की बन ना? सब मेर नाम सणी है, सब मैं इसी फुली में रहता हूँ। हाँ? और आप? मिस्टर मधु सुधन, एक्स्टायल इंडस्ट्रिलिस्ट। इतनी उमीद लेकर आया था ना मैं तुमारे पास। मैं तो बस एक छोटा सा सैलून कोलना चाहता था। अर भेग मांगने नहीं आता तुमारे पास। तुमारे पास। दार मांगने आया था। उवे कागजाद नहीं थे मेरे पास। बेंक चे लोन लेने के लिए। मजबूर है। तुम जैसे प्राइवेट इंवेस्टर्स का दरवाजा खट-कटाना पड़ा। पर तुम जैसे लोग खुन्चूस लेना चाहते हो। हम जैसे गरीबों का। नहीं, लेकिन मैं ऐसा। रखी भए, एक इस देने में देर कर देने पर कोई किसी के बाबा और उसके निर्दोस बेटे को चला कर मार सकता है क्या? हाँ? गल्ट गल्टी तुम आपका दुपली अब मैं माप भी बांग दा हूँ इसके बहकार में आगया था मैं, इसके, मधुसुद्ण की तो इते लिए मैंने किया था लेकिन सुमत मजे इस बास समझ मेंने आया इए मैंने तुम्हे और तुम्हे टिता को जला कर माड डाला था जिंदा कैसे बच्छे है? तुम्हारे बेवकूफ गुंडों ने, मुझे नहीं मारा मेरी जगए, ये ने दोस्त अपाइज भाई को चला कर मार दिया समझें? या? तुम्हारा छोटा भाई भी था? मेरा छोटा भाई भी था, वो चल नहीं सकता था अखिर क्या दोस्ता मेरा भाई, मिर्दुलकाँ इसको सुमुक समझकर इसके, इसके गुंडों ने चला कर मार दिया सेमद है सुदेन, तुम यही सोच रहा हूँ कि आखर अभी तक मैंने तुम्हें संदा क्यों रख़ा है क्योंकि, क्योंकि तुम मुझे अच्छाद भी सबस्ते हो और सिर्फ चेताबनी दे कर छोड़ना चाते थी चाब! तेरी वज़े से तेरी वज़े से मैंने पूरे परिवार को खो दिया है तुझे बहुत बड़ी सजा दूँगा तुरी आखों के सामने मैं लग्की का खून करूंगा ताकि तु देख सके कि मरते अस वक्त कितना दर्थ होता है इसके बाद इसके बाद मैं तुझे मारूंगा ऐसे ही ताकि तु एक बार नहीं बार बार मर सके बार बार मर सके तुम ऐसा नहीं कर सकते लेटी कुछ करो हां मगुसरय। मैं करता हूँ तुम्हारे अपने लिए कुछ इंदो बिलीज एंदो प्लीज बेटवरे छोड़ों छोड़ों फ्लीज सुमग CID आप लोगग इस जगे कईी कबरे में किसने बताहे हैं लेटी के काउंटेंड तुम्हारा खेल खता हुआ माख बढ़ दिजी से से बहुत अजया सकता अजया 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 था मैं तो एक सिधी साथी जिन्दगी जीना चाहता था मैं एक एरस्टालिस बनना चाहता था लेकिन मेरे बाबा एक स्कूल टीचर था मेरा ये बाल कानने का पसद नहीं था लेकिन मैंने भी ठाल ली था कि मैं एरस्टालिस बन हुगा मैंने एक सलून में नौकरी करना शुरू कि मेरे बाबा ने मुझसे उसे रिष्टा ही तोड लिया था तुमारे पिता जी शॉबाजी कि चोल में चले गए रहने के तुम तुम भी उनके पीचे पीचे आचले के और असी चॉब मे नहें लेगे आइघ जैसे ही मुझे पथा चला की बाबा और मिरदुल वहा रहने लगे तो मैं भी वहाँ शिफ्ट हो गय लेगिन कर दूँगा कि एक हेल स्टाइलिस बनके भी एक इंसान कामियाब हो सकते है उसे इजजत मिल सकती है और इसलिए तुमने लोन लेने के बारे में सोचा है हाँ हाँ सिर्थ और फिर भी मुझे बैंक से लोन ने मिल पा है एक बन मैंने कोशिज भी की लोन के काख़जाद पर साइं कर आने के लिए कहा लेकिन मेरी उनसे बहां से बहाँ होगी कि बाद कांटा थाही ने भी जुने थी भार्त हो कुमार वोने भी मुझे करजा देने से मना कर दिया था से और आखिर में सलून खोलने के लिए तुमने लगी से पैसे उदार रहे हैं, क्यों? आसर, और मेरा सलून टीक टाक चलने भी लगा था बस एक किस्त देने में देर कर दी था लगी ने अपने गुंडे बेज कर मेरे बाबा और मेरे छोटे अपाहिल भाई को जलाकर माह दिया था अर दुनिया के सामने तुमने अपने भाई की जिगए खुद को माला असर मुझे मेरे पिताजी और मेरे भाई की मौत का गम बहुत सता रहा था मुझे मुझे चैन से दीन नहीं आ रही था इसलिए मैंने बद्दा लेनी के ठान ली थी फिर मैंने उनको एक कमल का एरकट दिया उन सब को मैंने एक एक करके माँ ढाल जब तक फासी का फरमान नहीं आ जाता जेल में बैठके दूसरे काईदियों को हैरकट देते रहना और तुम लोगों को भी सुमुक के पिता और उसके भाई के खुन के लजाम में फासी ही होगी CID के और भी मज़िदार और सस्पेंज से जुड़े एपिसोड को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें